Hello guys, this is me Ankur Upadhyay. Welcome to our channel Stock Market Analysis. Guys बात करूंगा market leader, IT leader in fact Infosys के बारे में। गाइस Infosys के शेयर में हम सभी ने देखा कि रिजल्ट्स के बाद एक बहुत तगड़ी रैली आई, रैली नहीं गैप अप हुआ एक तरीके से, और उसके बाद पूरी तरीके से वो जितने भी जितने भी गेन्स थे सब गिव अप होते हुए दिखे। नेक्स्ट डे हमने देखा कि स्टॉक अपना 52 वीक हाई लगा के 1800 के ऊपर निकला और आज के दिन स्टॉक में फिर से एक ऊपर के लेवल से फॉल देखने को मिल रहा है। तो इस फॉल में आपके लिए क्या होनी चाहिए रणनीति? यहाँ पे बाय करना चाहिए या जिसके पास पोजीशन में प्रॉफिट हो रहा है वो प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए? प्रॉफिट बुक की सलाह क्यों हो सकती है? देखिए मार्केट जो है ना काफी ज्यादा मतलब इस टाइम कॉन्फिडेंस नहीं दे रही। ऊपर के लेवल से पहले उसने लेवल्स ब्रेक हो रहे हैं धीरे धीरे, 200 के लेवल भी तोड़ दिया, अठारह दो सौ का भी, और अठारह दो सौ के नीचे निफ्टी ट्रेड कर रही है। ऐसे में Infosys में आपके लिए क्या होगी मेरी राय, क्या होनी चाहिए आपकी आगे की रणनीति? यहाँ पे बाय करना चाहिए या प्रॉफिट बुक करना चाहिए, और फ्रेश एंट्री बनानी है तो कौन से हो सकते हैं बेस्ट लेवल्स, इन सब के बारे में बात करेंगे। तो चलिएगा इस वीडियो को करते हैं शुरू। उससे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपके पास है कोई भी स्टॉक जिससे रिलेटेड आप मुझसे बात करना चाहते हैं तो मेरी इंस्टाग्राम आईडी पंडित ब्रदर्स पे आके आप मुझसे बात कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर आप अपना डीमेट अकाउंट ओपन करना चाहते हैं अपस्टॉक जैसे बड़े प्लेटफॉर्म पे, लिंक आपको कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा या फिर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से अपना अपस्टॉक पे अकाउंट भी ओपन कर सकते हैं। गाइज Infosys के बारे में बात करूं तो आज के दिन का हाई और ओपन देखोगे तो बिल्कुल सेम है, और ये पहला इंडिकेटर होता है सेल करने के लिए। और ये मैंने टेक्निकल्स में इंट्राडे ट्रेडिंग के लिए मैंने आपको पहले भी सजेस्ट कर रखा है कि अगर किसी भी स्टॉक का हाई और ओपन सेम है और अगले 15 या 5 मिनट तक वो ब्रेक नहीं होता है, चेंज नहीं होता, तो वहां पे आप सेल कर दीजिए। और इसी के अपोजिट अगर किसी स्टॉक का हाई और लो सेम है और 5 मिनट तक वो ब्रेक नहीं होता तो आप उस स्टॉक को बाय कर लीजिए। इंट्राडे के लिए ये आपके लिए एक स्ट्रेटेजी होनी चाहिए ट्रेडिंग के प्रोस्पेक्टिव से। ये मैंने आपको पहले भी सजेस्ट करा है अपनी वीडियोस में। आज के दिन हमने क्या देखा, सेम टू सेम हाई और ओपन सेम था, मींस की 15 मिनट तक ब्रेक नहीं हुआ तो आपको क्या है, सेलिंग का मौका मिलता है 5 मिनट तक इनफैक्ट। तो अगर आप में से किसी ने भी देखा तो ओपन हुआ है 1814 पे और आज का हाई स्टॉक का 1814 का है, मींस सेल था ये। उसके बाद हम सभी ने देखा स्टॉक काफी बड़े मतलब ऊपर से कंटिन्यू फॉल हो रहा है और डे लो पे ट्रेड करता हुआ दिख रहा है। एटीन हंड्रेड, अ, सेवनटीन सेवेंटी पे आ गया स्टॉक का लो, और उसके बाद अभी एक थोड़ा सा 10 पॉइंट का ऊपर की तरफ मूव आया, बट मुझे नहीं लगता ये सस्टेन करेगा क्योंकि IT आप सभी ने देखा कल के दिन नैस्डैक में IT कहीं ना कहीं गिरता हुआ दिखा है हमें, वही आज के दिन हमारे इंडियन मार्केट में भी सेम टू सेम होता हुआ दिख रहा है। IT कहीं ना कहीं वीक दिख रहा है हमें आज। Guys Infosys, HCL Tech, TCS, Tech Mahindra या फिर हो विप्रो, सब में कहीं ना कहीं गिरावट देखने को मिल रही है। लेकिन ये गिरावट सस्टेनेबल है क्या या फिर बाइंग की अपॉर्चुनिटी ढूंढनी चाहिए हमें इस गिरावट में। सबसे पहले मैं इन्फोसिस के बारे में बात करूं तो इन्फोसिस मैं आपको बता दूं 1780 पे ट्रेड कर रहा है, अराउंड अराउंड एक परसेंट की कमजोरी है, सवा एक परसेंट के करीब की। डेलो 1768 का है। इसके रिजल्ट्स आए थे और रिजल्ट्स हम सभी ने देखा कि अनुमान से बेहतर थे और काफी अच्छे रिजल्ट्स पेश करे कंपनी ने, गाइडेंस भी काफी अच्छा दिया है, हायरिंग भी अच्छी खासी हो रही है, तो नो डाउट काम तो अच्छा है, फंडामेंटली स्ट्रांग है और आगे की ग्रोथ भी आने वाली अच्छी ही है। गाइस ऐसे में ब्रोकरेज हाउसेस काफी ज्यादा बुलिश होते हुए दिखे हैं स्टॉक्स पे, स्टॉक पे, और ब्रोकरेज हाउसेस के जो टारगेट है 1900, 2000, 2050, 2074, 19, 1950, ये अप्रोक्स अप्रोक्स ये सारे ब्रोकरेज हाउसेस के यही टारगेट थे, मींस कि यहाँ से तो सबके ऊपर ही थे। अच्छा, अभी मैं आपको एक चीज और याद दिलाना चाहूंगा, काफी पुरानी हो गई है न्यूज वैसे। स्टॉक में बायबैक अनाउंस हुआ था कंपनी की तरफ से लास्ट टू लास्ट क्वार्टर में भी और उससे भी लास्ट में भी। तो जो बायबैक का प्राइस था वो 1750 का था, मतलब 1750 तक बायबैक करेंगे, यानी 1750 तक उन्होंने तेरह सौ, साढ़े तेरह सौ रुपए पे स्टॉक ट्रेड करता था और 1750 तक में वो बायबैक अनाउंस किया था। मतलब तो अभी उन्होंने अगर शेयर खरीदे हैं तो उन्हें अभी कितना फायदा हो रहा है स्टॉक में, मात्र 2%, जो कि 1750 तक उन्होंने स्टॉक उस मार्केट, मैं ये नहीं कह रहा कि यहाँ सारे स्टॉक उन्होंने 1750 पे खरीदे होंगे, वो पूरा बायबैक की रेंज जो भी होगी, बट बायबैक की जो ऊपरी स्तर था, मतलब जो हायर एंड था वो 1750 था और 1750 के ऊपर ट्रेड कर रहा है, यानी उनका पूरा बायबैक हो चुका था और मैंने वीडियो बनाई थी और ये अराउंड अराउंड दिसंबर तक होना था, जो कि उन्होंने पहले ही कर चुके हैं, क्योंकि अब तो वो बायबैक कर ही नहीं सकते। क्यों? या तो स्टॉक नीचे आएगा तो वो दोबारा बायबैक करेंगे, क्योंकि उनका हायर एंड जो है 1750 है उससे नीचे ही वो बायबैक करेंगे और ये दिसंबर तक चलेगा बायबैक। लेकिन बायबैक कहीं ना कहीं पूरा हो गया है या नहीं हुआ वो कंफर्म नहीं है, बट हो गया है मे बी। मैंने शायद वीडियो बनाई थी, मैंने क्या बोला था मैं खुद ही भूल गया हूँ। तो अभी बायबैक के प्राइस से कितना ऊपर है, 2%। अगर आप 3 महीने का समय दे सकते हैं इस स्टॉक में, यानी कि मतलब आप थोड़ा मीडियम टर्म रुक सकते हैं। देखिए पैसा बनाना मतलब मार्केट में ऐसा नहीं है कि आप आ जाए कल पैसा बन जाएगा, टाइम देना पड़ता है। कुछ लोग क्या है कि मतलब बिल्कुल इन्वेस्टिंग के तरीके से आते हैं, कैश में खरीद लेते हैं और सोचते हैं यार मैं इन्वेस्टर हूं और कल बेच देते हैं, तो वो इन्वेस्टर नहीं है। थोड़ा सा टाइम पीरियड, और अब मार्केट वैसे भी थोड़ी सी कहीं ना कहीं आप सभी देख रहे हो कि बहुत हार्डली हार्ड हो गई, मतलब बहुत ज्यादा बुरी तरीके से स्टॉक पिटते हुए दिख रहे हैं पिछले 2-3 दिनों में। ऐसे में आप बेहतरीन क्वालिटी के स्टॉक लीजिए और वहां पे टाइम पीरियड के हिसाब से थोड़ा सा वेट करिए। मुझे लगता है इन्फोसिस आपको 1900 तक के लेवल्स दिखा सकता है और स्टॉक अभी अभी अपना 1834 का हाई भी बना के आया है, तो आप थोड़ा सा 1834 नहीं, इनफैक्ट 1850, 45, 50 तक गया था कल के सेशन में स्टॉक, यहाँ 52 वीक हाई 1834 शो कर रहा है, बट कल के सेशन में इंट्राडे में 1848 का हाई था आई थिंक। तो स्टॉक में आप कहीं ना कहीं वेट करने की सलाह है, मुझे लगता है यहाँ से ऊपर के लेवल्स दोबारा आएंगे और आपको अच्छा प्रॉफिट हो सकता है। साथ ही साथ अगर बात करें फ्रेश एंट्री के बारे में तो देखिए स्टॉक में जो इवेंट था यानी कि रिजल्ट्स का वो निकल चुका है, कंपनी ने सॉरी डिविडेंड का भी अनाउंसमेंट करा है फिफ्टीन रुपीज पर शेयर पे। वो डिविडेंड अगर आप लेना चाहते हैं तो आप आज भी बाय करेंगे तो भी आपको डिविडेंड मिलेगा, क्योंकि डिविडेंड की ex date around twenty eight October आई थी। तो आप यहाँ भी अगर बाय करते हैं तो आपको डिविडेंड मिलेगा। और मेरे हिसाब से स्टॉक नीचे के लेवल जो है वो लिमिटेड है, लेकिन अपसाइड आप सभी को पता है अनलिमिटेड होती है हर स्टॉक में, और ये तो फंडामेंटली काफी स्ट्रांग है। तो मुझे लगता है आपको कहीं ना कहीं हर डिप पे बाइंग अपॉर्चुनिटी ढूंढनी चाहिए। स्टॉक काफी बेहतरीन है इन्फोसिस, आप सभी को पता है साढ़े सात लाख करोड़ का मार्केट कैप है, काफी बड़ा है, तो नो डाउट इट। और आईटी में सेकंड सबसे बड़ी कंपनी और लार्जेस्ट है, तो कहीं ना कहीं आपको पूरा भरोसा है इस शेयर पे, और मेरा पूरा भरोसा है अगर आप इसको शेयर को बाय करके तीन से छह महीने होल्ड करते हैं आपको प्रॉफिट जरूर मिलेगा। इनफैक्ट कुछ ब्रोकरेज हाउसेस का तो ट्वेंटी वन हंड्रेड के अबव का भी टारगेट है। तो कहीं ना कहीं पोजीशन बनाने की सोचें, ना कि निकालने की। होल्ड करें अगर पोजीशन है तो, और अगर फ्रेश एंट्री बनाना चाहते हैं तो आप बिल्कुल बना सकते हैं। हर डिप पे बाय करें, ऐसा नहीं यार आपने आज बाय करा और, और गिर गया तो यो यार ये तो गिर गया, वो गिरेगा, वो मार्केट है, वो कुछ भी होगा, लेकिन जो ओवरऑल क्या होना है वो मैटर करता है। आपका स्टॉक आज खरीद के कल नीचे आ जाए लेकिन परसों ऊपर होना चाहिए, ये आपको समझना चाहिए। और इसी के अकॉर्डिंग मेरे हिसाब से बाय बनता है इन्फोसिस का शेयर। तो आप पे पोजीशन है तो होल्ड करें, और नहीं है तो कहीं ना कहीं आप अपनी पोजीशन बना सकते हैं। यह मेरी वीडियो Infosys Share पे आप सभी को समझ और पसंद दोनों आई होगी। तो thank you so much for watching this video, have a good day.